मैदे के कुलचे तो आप सभी ने बहुत बार बना के खाया होगा, एक बार आप ये gehun ke aate ka kulcha ज़रूर ट्राई करिएगा। इसकी सबसे खास बात यह है कि आपको इस कुलचे को बनाने के लिए बिल्कुल भी आटा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही इसमें दही और इनो की ज़रूरत पड़ने वाली है। बहुत ही instant वाली रेसिपी है दोस्तों और ये कुलचे इतने ज़्यादा सॉफ्ट और नरम मुलायम बनते हैं कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। आप इसे छोलों के साथ में, सब्जी के साथ में, किसी भी चीज़ के साथ में खा सकते हैं। बहुत ही instant वाली रेसिपी है दोस्तों और बनाना एकदम आसान है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। पर उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर इस कुलचे को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक कप के करीब गेहूँ का आटा। वैसे आप इस गेहूँ के आटे की जगह पर मैदा भी ले सकते हैं। अब इसमें हम एक चुटकी के करीब डाल देंगे बेकिंग सोडा। तो जो खाने वाला मीठा सोडा आता है उसे एक चुटकी डालना है और साथ में आधा छोटा चम्मच से कम यहाँ पर मैंने बेकिंग पाउडर डाला हुआ है। एक छोटी चम्मच के करीब ही चीनी डाल देंगे। इसकी जगह पर आप मिल्क पाउडर यूज कर सकते हैं, एक से दो चम्मच के करीब ही। और स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। एक नींबू मैंने यहाँ पर रस निकाल करके ले लिया है, इसके जगह पर आप दही भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक घोल तैयार करेंगे, यानी कि इसका एक बैटर बनाना है। तो बैटर हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, यानी कि एक गाढ़ा बैटर यहाँ पर बना करके तैयार करना है। एकदम डोसे जैसा बैटर भी हमें यहाँ पर बना के नहीं तैयार करना है, डोसे से थोड़ा सा पतला हमें बैटर यहाँ पर रखना है। तो आप देख सकते हैं हमारा बैटर जो है यहाँ पर तैयार हो गया है। इसे अच्छे से फेंट लेना है। अगर आपको ऐसा लगे कि बैटर आपका थोड़ा सा गीला हो गया है, यानी कि पतला हो गया है, तो आप इसके अंदर एक से दो चम्मच गेहूं का आटा और मिक्स कर सकते हैं। तो फ़िलहाल इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे रेस्ट के लिए। तो 10 मिनट के लिए आपको इसे छोड़ देना है। 10 मिनट बाद आप इसे वापस से एक बार अच्छे से फेंट लीजिएगा, क्योंकि ये गेहूं का आटा है तो इसे फेंटना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। जितना आप अच्छे से इसे फेंटेंगे उतने ही अच्छे आपके कुलचे बनेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो बैटर है वो तैयार हो गया है। तो अब इसके हम फटाफट से कुलचे बना लेंगे। तो कुलचे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक नॉनस्टिक का पैन। तो नॉनस्टिक पर ही बनाइएगा, इस पर बहुत ही अच्छे से बनता है। तो एक से डेढ़ चम्मच के करीब हम इसके ऊपर ये बैटर को डाल देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हमें पहले पका लेना है। ऊपर से थोड़ी सी कलौंजी डाल देंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ती ऐड कर देंगे और इसे हम ऊपर से ड्राई होने तक सेक लेंगे। तो जब ऊपर से थोड़ा सा ये ड्राई हो जाएगा उसके बाद हम इसे पलट देंगे और दोनों साइड से अलटते पलटते हुए इसे सेक लेना है। जैसे जैसे ये सेकता जाएगा वैसे वैसे ही आप देखेंगे कि ये फूलना स्टार्ट हो गया है। आप चाहे तो इसके ऊपर से घी या फिर बटर लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा घी लगा दे रही हूँ, इसे ये देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप इसे धीरे धीरे सेकिएगा, उसके बाद आप देखेंगे एकदम गुब्बारे जैसा ये फूलना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा kulcha जो है वो भी gehun ke aate ka kulcha एकदम instant तरीके से कैसा बन रहा है, बहुत ही बढ़िया बनता है दोस्तों। एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे गेहूं के आटे के कुलचे बहुत ही बढ़िया तरीके से बनके तैयार हो गए हैं। इसी तरह से हम बाकी के भी कुलचे बना लेंगे। तो एक कप गेहूं के आटे में चार से पाँच कुलचे आराम से बन जाते हैं।
आप इसे बच्चों के टिफ़िन वगैरह में भी बना के दे सकते हैं, क्योंकि ये इतने ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं कि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। आप इसे जो है छोले के साथ में या फिर सब्ज़ी के साथ में किसी भी चीज़ के साथ में अगर खाएंगे ना तो ये कुलचे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे खाने में। आप इसे एकदम छोटे बच्चे जैसे कि एक साल से जो कम एज के जो बच्चे होते हैं उन्हें भी बना के खिला सकते हैं, क्योंकि ये इतने ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं कि बच्चों को इसे खाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो जब भी अब आपका कुलचे खाने का मन हो तो आप मैदे के नहीं गेहूं के आटे के भी कुलचे बना सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.